नमश्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुलारासी के महारासी फल के बारे में कि यह दिन तुलारासी वालों के लिए केसा रहेगा किन कीन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से रहेगी केरियर केसा रहेगा बिजनेस और बैपार केसा रहेगा और स्वास्ते की महतपुन जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुबरंग और सुबंग क्या है दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको गुपाई बताएंगे जिससे आप आप अपने दिन को अच्छा और बहतर बना सके तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटोपीकिसन बैल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारे न दूका हुआ कार शफलता पुरूबक शंपन हो शकता है घर के विवस्ता को और अधिक बहतर बनाने के लिए आप कुछ शकारत्मक बदलाव लाने पर भी विचार्स भी मर्स करेंगें युवां को केरियर से समन्दित को नया आफसर मिले तो तुरंत उस पर कार करें आपको उची सफलता भी हाशिल होगी घर के बड़े लोगों के सानिदे में आपको अच्छा मार दर्सन मिलेगा चमें आपके लिए बहुती अनुकुल है आपकी आर्थी के जना से समन्दित कोई लक्च भली भूती होने वाला है यह समें बहतरिन उपलब्दियां सामने आएगी क किसी समन्दि के साथ महतेपुन मुद्य पर वीचार्ज भी मर्ज भी होगा और उसके सकार्तमों परणाम भी शामने आएगे साथे साथ दोस्तों किसी नजदि की समन्दि के साथ कोई मनमुटाब चल रहा है तो वह आज किसी वाइष्ट की मद्ध सता से सांती पूर्ण तरीके से हल हो जाएगा किसी नजदि की मित्र यारिसिदार से मुलाकात रोजमर्रा के तनाप से भरे माहौल से रात देगी दिन अच्छा भी वितेगा दोस्तों जो काम पिछले काफी समय से रुकोई वे थे वो आज अल्प प्रयास से ही पूरे हो जाएगे रायती तथा समाजी कती विदियों में भी आपका वर्चा सुरहेगा दोस्तों आज आपका भाग आपको कोई महतपुन उपलवदी देने वाला है इसमें आर्थी इस्ती भी बहुत ही बेहतर रहेगी अतर समय का उचित सदुपियोग करें घर में भी अनुसासन तथा व्यवस्था बनाए रखने में आपका महतपुन योगदान रहेगा दोस्तों आज भागवान का आसिरवाद आपके बनी हुए है आपको भी काम करेंगे तो आपको अवसी सफलता मिलेंगे दिन की सुरवात बहुत ही सुकुन भरी रहेगी कोई सुप समचान मिलने से मन परशन रहेगा घर को शवारने के लिए नई वस्तों की खरिदारी होगी समारों में जाने का भी मोका मिलेगा दोस्तों आज दिन चारिया में कुछ आचानक बदलाव होगे जो की साकारत में भी रहेंगे दोस्तों आपको पिछले अच्छे कर्व परधान होने के कारण भागवान का आसिरवाद आपके बना हुआ है आज आप कोई दी शुब काम करेंगे तो आपको आवसी सफलता मिलेंगे दिन चारिया में भी कुछ आचानक बदलाव होगा जो की साकारत में भी रहेंगे आज रोजमरा की दिन चारिया से हटकर कुछ समय आद्व आपको कोलन में भी समय बित्द करें कोई उलजे वे कारे को वेवस्तित करने का प्रयास भी सफल होगा दोस्तों भगवान की किरपा से आज आपको कोई महतपुन उपलेवधी मिल सकती है जिसके कारण दोस्तों आपके घर परिवार में खुसी वरा बतावन रहेगा भावगता के वज़ा बहवारे नजरिया रखें करवी लोगों के साथ किसी खास मुद्य पर गंबीर और फायदेमन विचार विमर्स होगा युवाँ को केरेर समन्दी अच्छी जनकारी भी हासिल होगी दोस्तों समाजी गत्वा सोसाइटी समन्दी गत्युद्य में भी आपका योगदान देने से कोई बहतरिन अनुभव मिलेंगे परतिष्टा बढ़ेगी महतपुन काम पूरा होने से उमीद और आसाहें सफल रहेंगे किसी समारों में जाने का भी अबसर भी बन सकता है दोस्तों आपकी नेगेटीब की बात करें तो छोटी-छोटी बातों को लिकर मन में किसी भी तरह का विवनस्या नावा आने दे Korean क्योंकि इसमें समय व्यर्थ होने की आलावा और कुछ नहीं हासिल होगा अपने व्यक्तिगत कारियों को पूरा करने में ही अपना ध्यान दें दोस्तों नकार्त में परवर्थी की लोग आपके कार में विग्ण डाल सकते हैं बेतरगा की सभी निने खुद ही लें आज आकरेन ही कुछ आपसी मद्भेद हो सकते हैं दोस्तों इस समय भाई बहुना से अपने रिस्तों को बहुत अधिक सम्हाल कर रखें किसी आर्थी मद्द करने की वज़े से आपका हाथ तंगी हो साएगा आज ज़्यादा मेल मुलाकाद होने जैसी इस्तित दूर रहें दोस्तों अस्तावधान रहें कि कोई गलती जनकारी आपको भिम्रित कर सकती है अपने कार सेलिवा योजनाव को वेश्तित रूप से संपर्ण करने का प्रयाश करें जल्दवाजी के चकर में आप कुछ काम अधूरी भी छोड़ सकते हैं इसलिए कभी भी दोस्तों जल्दवाजी न करें दोस्तों इस समय रिस्तितारों से समधिक कुछ पूराने वाद वार उठ सकते हैं पन्तों हर समस्या का समधन बहुत ही वेहवार कुसल तरीके से करें पैसे के लेंदर समंधिक कोई बी उधरी करना नुखसायं दायक रहेगा दोस्तों किसी परकार की भी बात वीबात की सिती में ना उलजैं दुसरों के मामने में हस्त चेप भी ना करें आने छेतरों में वैस्ता के साथ साथ घर की वैस्ता बनाए रखने में ध्यान रखें परिवार वालों की नाराजगी हो सकती है दोस्तों वैब साथ की बात करें तो वैब साथ माहिलां को आज बहुत वैस्ता रहेगी आपको महनत के नतीजे भी मिलेंगे इसमें सरकारी नोकरी में महत्पुन इस्ती बन सकती है दोस्तों मीडिया या ओनलाइन गत्ती विदी दारा आपको बीजनेस समंधी नई जानकारी मिलेगी कारश्कल पर सांती पुन माहौल रहेगा कारश्कल में आपकी एककरता और उपस्ती अनुसासित बतावरन बना रहने के लिए जरूरी है बाहरी काम और आतरास्तेगीत रखना उचित रहेगा सरकारी गत्ती विदियों में भी आपका बेहतरिन मुनापा होने की संभावना है दोस्तों आज व्यवसा समंदी गत्ती विदियों में मेहनत करनी पड़ेगी परतिस सपर्दा का भी सामना करना पड़ेगा मुश्किल समय में किसी योग व्यक्ती की सला लेना उचित रहेगा दोस्तों आज सरकारी मामल में किसी से ना उल्जें वरना आप वेवज़े मुसीवत में पढ़ सकते हैं दोस्तों व्यवसाब में कोई भी पुंजी लगाएंगे तो भगवान की किरपा से आप सफल ही होंगे और नहीं तरकी भी हासिल करेंगे इसलिए प्रयासादरें दोस्तों आपको अवसी सफलता मिलेंगे वेवसाब गतिविदिया में सुधार समंदी योजना पर अनुभवी इंसान का मारदर्सन मिलेगा पावले डिलिंग और एडवार्टाजमेंट से समंदी कामा में ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें क्योंकि अच्छा मुनाफ़ा हो सकता है यो आपको रोजगार के भी उचित अवसर मिलेंगे दोस्तों आज आपको भगवान की किरपा से वेवसाब में अच्छे ओडर मिल सकते हैं जिसे आपकी मन पर भूलित रहेंगे और आपको खुश्यवरा बतावना रहेगा दोस्तों वेवसा में वेहतेनी ओडर हासिल होंगे किस राजनती अत्वा अनुवई वेक्ति की सलाव वा मदद आपके वेवसा को नई दिसा परदान करेगी सरकारी ओफिस में किसी परकार की राजनती चल सकती है आप सावधान रहें दोस्तों आज आपकी भागी की रेखा साब दिखाई दे रहा है वेवसा की विस्ता समिंदे जो आपने योजना बनाई है इन्हें भलीवोती करने का अनुकुल समय आ गया है दोस्तों मैं बात कर रहें लव लाइफ की परिवारी तथा वेवसाई गत्ती विदियों में वेहतर तालमिल बना रहेगा प्रेमी प्रमिका को डेटिंग की अवसर मिलेंगे दोस्तों पती पत्नी एक दूसरे की भावना को शम्मान करें परिवार के साथ-साथ किसी धार्मिग अनुष्ठान जाने का भी आफसर मिलेगा गर का वताराण सुख़द और स्वधारपूर्न बना रहेगा प्रेम समवनें भी नजदिक्या रहेगे दोस्तों परिवारी वताराण सुख़द रहेगा प्रेमी प्रमिका के मद अहम आ जाने से समन खराब हो सकते हैं दोस्तों आप अपना प्रेमी से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं तो सावधान रहें दोस्तों सच्चा प्यार विश्वास से ही मिलता है जीवन साथी तथा परिवार के साथ कुछ समय बनरंजन और सोपिंग में व्यतित करने से आप से समन्द में नजदिकियां और मधूरता आएगी प्रेम समन्द में भी निकड़ता बढ़ेगी दोस्तों आज आपके घर में शुखनामा महाल रहेगा आचाने किसी पराने मित्र के मुलकात से सुखनामा यादें ताजा होगी दोस्तों आज आज आपके स्वास्त में ब्लड प्रिशल समस्या बढ़ सकती है लापारवैना करें तो दिनचरिया ववेस्तित रखें आपका स्वास्त ठीक रहेगा और तो नकार्तमक विचारों को अपने अंदर ना उप्चन दें दोस्तों आज आपको अतिदिक कारबार की वज़े से ठकान और कमजोरी हावी रहेंगे सबके साथ आपना भी ध्यान रखना जरूरी है आपकी वज़ेस्ते दिनचरिया वे उत्तम रहन सहन आपको स्वास्त रखेगा इंफिर्स सिस्टम में भी मजबूत रखने आपका स्वास्त ठीक रहेगा और तो तनाब जैसे इस्तित से बचना जरूरी है सिर्दद रह सकता है दोस्तों असंतिलित खानपान की वज़े से पेट खराब रह सकते हैं गैस और एस्टी की समस्या भी बढ़ सकती है इसलिए साफधान रहें चलिस्तों आप बात करते हैं आपके उपाय के बारे में दोस्तों आपकी तरकी को देखकर कोई सत्रू आपको परेशान कर रहा है अधि आपका कोई सत्रू है जिसके करण आपको वेवज़ा ही परेशान का सामना करना पड़ रहा है तो दोस्तों उससे छुटकरा पाने के लिए एक भोज़ पतर लें उस पर लाल चंदन से अपने सत्रू का नाम लिखकर उस भोजपत्र को एक सहत के डिब्बे में दिवो कर रख दें आपका सत्रू अपने आप सांत हो जाएगा दोस्ता आप बात कर लएता आपका भागसाली रंग और भागसाली अंक क्या है दोस्ता आपका भागसाली रंग और भागसाली रंग एक है दोस्ता भागवान विश्नु देव का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्छे दिल से कॉमेंट बॉक्स में जै विश्नु देव जरू लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरू करें धन्यवाद